हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप देख रहे हैं एफ ऑटोमेशन और आज का हमारा टॉपिक है VFD control block diagram. VFD यानी कि वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव ड्राइव यानी कि एसी ड्राइव की बात हो रही है। ये एसी मोटर को ड्राइव करता है, यानी उसको चलाता है, ठीक है। तो आज उसके अंदर के कंट्रोल ब्लॉक की बात की जाएगी, उसके अंदर कौन कौन से ब्लॉक होते हैं, अंदर एक्चुअली सारा कुछ अंदर क्या होता है, कौन सी खिचड़ी पकती है, आज उसके ऊपर डिटेल में थोड़ी सी बात की जाएगी। उसके पहले मैं आपको एक बात और याद दिला दूँ कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जरूर कर लें ताकि आपको अगला वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, इसके ब्लॉक डायग्राम के ऊपर बात करेंगे। यहाँ पे मैंने ब्लॉक डायग्राम पहले से ही बना दिया है ताकि बनाने में हमारा टाइम वेस्ट ना हो। चलिए शुरू करते हैं। <clears throat> ये जो वर्टिकल लाइन आप देख रहे हैं, वर्टिकल जो ब्लॉक देख रहे हैं, ये है हमारा पावर का ब्लॉक डायग्राम, ठीक है। ये पावर पावर है, इधर वाली लाइन जो है कंट्रोल कंट्रोल है, ठीक है। यहाँ से कंट्रोल, यहाँ से आया पावर, दोनों मिला के हमारा मोटर चलता है। तो एक्चुअली हम चाहते क्या है, वहाँ से हम शुरू करते हैं। हम चाहते हैं इस एसी मोटर की स्पीड या टॉर्क को वेरी करना, यानी कि कंट्रोल करना, ठीक है। तो हमारा वीएफडी जो है स्पीड भी कंट्रोल कर सकता है और टॉर्क को भी कंट्रोल कर सकता है, ठीक है। तो स्पीड के लिए भी हमें एक्चुअली टॉर्क की ही रिक्वायरमेंट होती है, यानी कि टॉर्क का मतलब आप जानते ही होंगे कि अगर किसी चीज को घुमाने का जो कोशिश की जाती है, घुमाने की जो कोशिश की जाती है, यानी कि फोर्स लगाया जाता है घुमाने के लिए, उसी को टॉर्क कहते हैं। तो घुम स्पीड के लिए भी हमें अल्टीमेटली चाहिए तो टॉर्क ही मोटर में, ठीक है ना। टॉर्क आएगा तभी मोटर घूमेगी। तो कितने स्पीड पे घुमाने के लिए कितना टॉर्क लगेगा, ये सारा कैलकुलेशन इसके अंदर होता रहता है, ठीक है। तो चलिए हम ब्लॉक डायग्राम के ऊपर बात करते हैं। यहाँ से ऊपर से स्टार्ट करते हैं पावर सेक्शन से। ये L1, L2, L3 हमारा थ्री फेज सप्लाई हो गया, ठीक है। अगर आपका ड्राइव सिंगल फेज का है तो यहाँ पे एक फेज और एक न्यूट्रल और एक अर्थिंग होगा, ठीक है ना। फेज और न्यूट्रल ही जरूरत पड़ेगी अगर वो सिंगल फेज की ड्राइव है तो। यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिया है थ्री फेज का, इसलिए इसको दे दिया three phase L one L two L three. ये लो वोल्टेज का ड्राइव है, यानी कि 415 वोल्ट लो वोल्टेज कैटेगरी में आता है, यानी कि ये हमने दे दिया 415 वोल्ट 50 हर्ट्ज का एसी वोल्टेज। इसको यहाँ पे लगा दिया रेक्टिफायर। ये सीआर या डायोड से बना हुआ हो सकता है। उसके बाद यहाँ पे आती है डीसी, एसी को डीसी में हो गया कन्वर्ट। डीसी में यहाँ लगे होते हैं बहुत सारे कैपेसिटर, ठीक है, जिसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। तो हमारा कैपेसिटर बैंक होता है जो कि डीसी, यानी एक कैपेसिटर एक्चुअली इलेक्ट्रोलिटिक होते हैं, यानी कि पोलर होते हैं, पोलरिटी वाले होते हैं, प्लस माइनस यहाँ पे अलग अलग होता है। यहाँ पे 415 वोल्ट देने पे लगभग 580 से 590 वोल्ट डीसी यहाँ पे बना रहता है, यानी कि कैपेसिटर जो है वोल्टेज को कांस्टेंट रखने का काम करता है, यानी कि ये कांस्टेंट वोल्टेज सोर्स का काम करता है, ठीक है। इसके बाद ये हमारा इन्वर्टर है, ये आईजीबीटी से बना होता है, मोस्टली ये आईजीबीटी से ही बना होता है, ठीक है। तो ये डीसी से एसी यहाँ पे कन्वर्जन है, यहाँ पे हमने इसको फ्रीक्वेंसी को वेरी करने का अरेंजमेंट कर दिया, इन्वर्टर लगा दिया। यहाँ से आप जीरो से 580 वोल्ट तक, 400, जीरो से 400 हर्ट्ज तक का आउटपुट ले सकते हैं। वैसे अपन 50-60 हर्ट्ज का मोटर है तो 60-70 हर्ट्ज के ऊपर वैसे जाते नहीं है कभी, ठीक है ना। नहीं जाने का रीजन भी आपको बाद में बताता हूँ, ठीक है। इन्वर्टर के आउटपुट में लगा दिया आउटपुट चोक, जो कि एसी करंट को फिल्टर करता रहता है, यानी कि अगर ये पीडब्ल्यूएम इन्वर्टर है तो चोक तो लगाना ही चाहिए आपको। और केबल की लेंथ जो है इस पे भी डिपेंड करता है कि आप चोक लगाएं कि ना लगाएं, ये ऑप्शनल होता है, हो सकता है आपको ना भी लगाना पड़े, ठीक है, लेकिन लगाना चाहिए। लगाने से काफ़ी सेफ्टी रहती है ड्राइव की भी और मोटर की भी, ठीक है। तो अगर आपको इन्वर्टर यानी कि ड्राइव और मोटर के बीच की केबल लेंथ जो है 50 मीटर से ज़्यादा है तो आपको आउटपुट चोक मस्ट ही मस्ट है, मतलब कि लगाना ही लगाना चाहिए, ठीक है। नहीं तो आपको आउटपुट में वो स्पीड नहीं मिलेगी जो आप यहाँ सेट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो जो परफॉर्मेंस रहेगी वो सही नहीं आएगी, इसलिए आपको आउटपुट चोक जरूर लगाना चाहिए। ये एनालॉग करंट रेगुलेटर का काम करता है। ये हो गया आपका एसी मोटर, यहाँ पे लगा दिया इसको, इसका एक्चुअल स्पीड मेजर करने के लिए हमने लगा दिया एनकोडर, यानी कि रोटरी एनकोडर या फिर एक टैकोमीटर जो कि एनालॉग हो सकता है, ठीक है। इसमें से जो भी आप लगाएं, लगाना चाहें लगा सकते हैं, ठीक। ये एनकोडर जो है मोटर का एक्चुअल आरपीएम का फीडबैक यहाँ ड्राइव तक पहुंचाता है। चलिए यहाँ पे कंट्रोल ब्लॉक डायग्राम की बात करते हैं, यहाँ शुरू करते हैं। सबसे पहला ब्लॉक है स्पीड रेफरेंस कंट्रोल, ठीक है। जैसा कि इसका नाम है, यहाँ पे हम स्पीड रेफरेंस देते हैं, ठीक। स्पीड रेफरेंस हम क्यों देते हैं? क्योंकि हमें एक सेट स्पीड पे इस मोटर को चलाना होता है, यानी कि हमें इस मोटर की स्पीड यहाँ पे सेट करते हैं, यानी कि सेट पॉइंट यहाँ पे दिया जाता है स्पीड रेफरेंस कंट्रोल वाले ब्लॉक को, ठीक है। सबसे पहले यहाँ आता है वो। तो स्पीड रेफरेंस देने के लिए हम क्या यूज करते हैं, ठीक है, हम देने इसको स्पीड रेफरेंस ड्राइव तक पहुंचाने के लिए हम क्या यूज करते हैं, वो हो सकता है एनालॉग इनपुट, यानी कि एनालॉग इनपुट सिग्नल जो कि zero to twenty milli ampere, four to twenty, zero से दस वोल्ट डीसी, प्लस माइनस दस वोल्ट डीसी, इसमें से कुछ भी हो सकता है। वो एनालॉग बाद में इस एनालॉग सिग्नल को ये ब्लॉक जो है डिजिटल में कन्वर्ट करके उसको आगे दे देता है। डिजिटल का मतलब है काउंट, यानी कि three two seven six seven, ठीक है। इसके ऊपर मैं एक वीडियो पहले भी बना चुका हूं, तो आप देख लीजिएगा एनालॉग सिग्नल स्केलिंग नाम से, ठीक।
तो एनालॉग इनपुट यहाँ पे आ गया। एनालॉग इनपुट देने के और भी मेथड हैं, यानी कि आप डिजिटल इनपुट से भी स्पीड डिफरेंस दे सकते हैं, ठीक है ना। डिजिटल इनपुट क्या है, 24 वोल्ट का एक फिक्स्ड वोल्टेज का सिग्नल हो सकता है, 24 वोल्ट का, 110 का या 220 वोल्ट का भी हो सकता है, जैसा आपका डीआई कार्ड हो, ठीक है। अलग अलग ऑप्शन कार्ड होते हैं, अलग अलग ड्राइव में अलग अलग वोल्टेज रहता है, 24 वोल्ट ज़ीरो वोल्ट का भी हो सकता है, ठीक है। उसके नीचे लिखा है लोकल। लोकल यानी कि ड्राइव को कंट्रोल करने के लिए जो हमारा डिस्प्ले पैनल होता है, आपने देखा होगा, अगर कभी कोई ड्राइव देखा होगा तो उसके ऊपर एक डिस्प्ले पैनल होता है, की पैड होता है उसके अंदर। लोकल का मतलब है कि आप उससे भी स्पीड रेफरेंस दे सकते हैं, ठीक है। तो लोकल का मतलब है हिम यानी कि ह्यूमन इंटरफेस मॉड्यूल, बीओपी मतलब बेसिक ऑपरेटर पैनल, एओपी मतलब एडवांस ऑपरेटिंग पैनल, सीडीपी मतलब कंट्रोल डिस्प्ले पैनल या डिस्प्ले पैनल। इन सब नामों से उसको जाना जाता है। अलग अलग कंपनी में अलग अलग नाम होता है उस एचएमआई यानी कि वो जो डिस्प्ले यूनिट होती है, कीपैड होता है, जिससे हम इसके पैरामीटर डालते हैं, ठीक है ना। उसमें उसका मॉनिटरिंग भी करते हैं, इसके आरपीएम वोल्टेज सब कुछ वहां पे सब कुछ दिखता है, ठीक है। वो डिस्प्ले की बात हो रही है। वो हो गया हमारा लोकल। और उसके अलावा एक और ऑप्शन लिखा हुआ है यहाँ पे पीएलसी, ठीक है। पीएलसी हमारा प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर होता है, यानी कि कंट्रोलर होता है जो इस ड्राइव को, स्पीड को कंट्रोल कर रहा होता है। तो वो यहाँ से कम्युनिकेशन नेटवर्क के थ्रू ड्राइव को सीधे काउंट्स भेजता है, ठीक है। पीएलसी के थ्रू एनालॉग नहीं आता, सीधे काउंट्स के फॉर्म में डेटा ट्रांसफर हो जाता है, क्योंकि वो डिजिटल होता है, ठीक है। अगर एनालॉग पीएलसी होगा तो ये एनालॉग इनपुट के माध्यम से देगा, अगर वो आपका पीएलसी डिजिटल है तो वो सीधे काउंट्स ही यहाँ तक पहुंचा देगा, ठीक है। तो उसमें कुछ भी कन्वर्ट अनवर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये हो गया स्पीड रेफरेंस कंट्रोल हमारा पहला ब्लॉक। बढ़ते हैं आगे, ट्रिम यानी ट्रिम ऑब्लिक रैंप कंट्रोल, ठीक है। रैंप का मतलब है स्पीड को बढ़ाना, धीरे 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 टाइम के साथ बढ़ाना या टाइम के साथ धीरे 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 घटाना, ठीक है ना। रैंप के ऊपर अब बाद में डिटेल में हम बात करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। और ट्रिम का मतलब होता है कि उस रेफरेंस में थोड़ा सा ट्रिम करना, ठीक है ना। जैसे कि यहां से आ रहा है हंड्रेड, तो यहाँ पे अपन ने अगर ट्रिम लगा दिया दस का तो वो हो जाएगा नाइन्टी, ठीक है ना। माइनस दस का ट्रिम लगा दिया तो नाइन्टी हो जाएगा, प्लस दस का ट्रिम लगा देंगे तो एक सौ दस भी हो जाएगा, ठीक है ना। इस ट्रिम की जरूरत एक्चुअली क्या पड़ती है, अगर हमें इस मोटर की स्पीड किसी दूसरे मोटर की स्पीड से मैच करनी है, ठीक है। प्रोसेस में जैसे डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस में अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है, तो उसके हिसाब से हमें स्पीड को ट्रिम करना पड़ता है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि इस मोटर की स्पीड किसी दूसरी मोटर से मैच करे तो उस मोटर का जो स्पीड है वो यहाँ पे ट्रिम रेफरेंस में हम दे देते हैं, ठीक है ना। तो वो ट्रिम जो है इस आने वाले स्पीड रेफरेंस को थोड़ा बहुत कट what करके ऊपर नीचे थोड़ा सा प्लस माइनस करके आगे दे देता है, ठीक है। तो मेन जो ब्लॉक है वो ये है स्पीड पीआईडी रेगुलेटर, ठीक है। पीआईडी कंट्रोल पीआईडी जो हमारा कंट्रोलर होता है, वो एक क्लोज लूप कंट्रोलर होता है, ठीक है? क्लोज लूप कंट्रोल क्या होता है, उसके बारे में आगे, आगे वीडियो बनाऊँगा, ठीक है? तो कुल मिला के यह है कि यहाँ पे एक सेट पॉइंट है, यहाँ से आ रहा है फीडबैक, यानी कि एक्चुअल स्पीड आ रही है। इन दोनों में जो भी डिफरेंस होगा, ठीक है ना, ये हमेशा इन दोनों के डिफरेंस को ज़ीरो करने की कोशिश करेगा, ठीक है ना। अगर इन दोनों में कुछ डिफरेंस है तो ये जो आउटपुट यहाँ से आ रहा है इसमें वेरिएशंस होंगे, या तो उसको बढ़ा देगा या इसको घटा देगा। जो एरर आ रही है वो क्या है उस पर डिपेंड करता है, वो पॉजिटिव है कि निगेटिव, यानी कि एक्चुअल आरपीएम अगर सेट आरपीएम से कम है तो आउटपुट बढ़ा देगा, अगर एक्चुअल आरपीएम सेट आरपीएम से ज्यादा है तो आउटपुट को घटा देगा, थोड़ा सा घटा देगा, थोड़ा सा बढ़ा देगा <clears throat> और इसको सॉरी रेगुलेट करके जितना आपने यहाँ पे सेट किया था उतना यहाँ से इसको फीडबैक मिलना चाहिए, ठीक है। अगर नहीं मिल रहा तो ये आउटपुट को वेरी करता रहेगा तब तक जब तक ये इसके बराबर, जब तक ये दोनों बराबर ना हो जाएँ, ठीक है। यही इसका काम है रेगुलेटर, मतलब कि रेगुलेट क्या कर रहा है, इन दोनों के इक्वल करने की कोशिश कर रहा है, स्पीड को रेगुलेट कर रहा है, ठीक। तो speed reference, speed PID regulator का आउटपुट जो है वो जाता है टॉर्क रेफरेंस कंट्रोल ब्लॉक को, ठीक। तो टॉर्क रेफरेंस कंट्रोल क्या करता है कि मोटर में जो कितना टॉर्क लगेगा, ये स्पीड जो सेट स्पीड हमने की थी उतनी स्पीड पर घुमाने के लिए मोटर को कितना टॉर्क देना पड़ेगा वो ये ब्लॉक डिसाइड करता है, ठीक है ना। तो टॉर्क रेफरेंस जो है, स्पीड रेफरेंस जो है टॉर्क रेफरेंस में यहाँ पे कन्वर्ट हो जाता है, ठीक। तो मोटर में जब टॉर्क आएगा तभी वो घूमेगी, तो यहाँ से टॉर्क रेफरेंस यहाँ आता है इन्वर्टर में, तो इन्वर्टर इस रेफरेंस के अकॉर्डिंग उसकी फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज को वेरी करता रहता है, ठीक है। यानी कि अगर <clears throat> क्लोज लूप कंट्रोल है तो वो सेट पॉइंट तक स्पीड को, एक्चुअल स्पीड को सेट पॉइंट तक लाने के लिए वोल्टेज और करंट को, वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी को वेरी कर सकता है, जितना भी उसमें लिमिट है वहाँ तक वो उसको लेके जाएगा ताकि वो सेट पॉइंट को अचीव कर ले, ठीक है ना। यानी कि अगर यहाँ से आपने स्पीड रेफरेंस दिया है हंड्रेड का और यहाँ से आ रहा नाइन्टी, तो ये इसको फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज को बढ़ा के हंड्रेड यहाँ पे ला देगा, ठीक है ना। ये बीच में एक छोटा सा सीटी लगा हुआ, ये सीटी के बाद एक ब्लॉक है, ये एसी को डीसी में कन्वर्ट करके टॉर्क रेफरेंस यानी कि टॉर्क कुल मिला के कंट्रोल होता है करंट से, ठीक। तो ये करंट का फीडबैक हमने इसको दे दिया है कि मोटर में जो एक्चुअल करंट है वो कितनी है, उसको पता चलना चाहिए, तभी तो, नहीं तो मोटर ओवरलोड हो सकती है, यानी कि वो जरूरत से ज्यादा करंट दे सकता है मोटर को और मोटर ओवरलोड होके खराब हो सकती है, इसलिए उसको करंट का फीडबैक मिलता रहता है, यानी उस करंट के हिसाब से ही वो मोटर में टॉर्क जनरेट करेगा, ठीक है। और करंट जो है मोटर की रेटिंग से ज़्यादा ना हो, इसलिए भी फीडबैक लेना ज़रूरी है। तो एक क्लोज लूप यहाँ पे ये हो गया करंट वाला और एक क्लोज लूप यहाँ पे ये हो गया स्पीड वाला। तो ये दो तरह के करंट जो है लूप जो है क्लोज लूप एक मोटर के अंदर, ड्राइव के अंदर होते हैं, ठीक है। इन्हीं दोनों लूप्स को वो मेंटेन करता रहता है, रेगुलेट करता रहता है और आपका मोटर जो है उसी स्पीड पे घूमता रहता है, ठीक है ना। तो ये एक बेसिक कंट्रोल Bolck Diagram था। अब सबके बारे में डिटेल में, अब हर एक ब्लॉक के अंदर जो है बहुत सारे पैरामीटर्स रहते हैं, ठीक है ना। अब इस ब्लॉक से रिलेटेड बहुत सारे पैरामीटर होंगे, हर एक ब्लॉक के अपने अपने पैरामीटर्स होंगे जो हम प्रोग्रामिंग के दौरान डालते हैं, ठीक है ना। तो प्रोग्रामिंग अभी बाद में आएँगे, आज के लिए इतना ही। देखते रहिए एफ आर ऑटोमेशन, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्कार। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेशर दोस्तों को शेयर जरूर करें, उनकी मदद जरूर करें। धन्यवाद।